सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो जानकारी आपको देने जा रहा हूं, अगर आप button mushroom ki kheti कर रहे हैं या करने जा रहे हैं तो उसमें जब mycelium run करने लगता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए और केसिंग कब करना चाहिए और उस समय आपको कैसे ध्यान में रखना चाहिए, क्या क्या प्रिकॉशंस होती हैं, वो सारे स्टेप आपको इसमें जानकारी मिल जाएगी। चूँकि जहाँ पर मैंने विजिट किया है, नरेंद्र सर हैं, इसको एक्सप्लेन करेंगे और बताएंगे कि अगर माइसीलियम जब रन कर रहा है उस समय किन बातों का ध्यान में रखना चाहिए और क्या क्या स्टेप होते हैं। लाइव आपको मैं दिखाऊंगा इस वीडियो में ताकि आपको ये बेहतर तरीके से समझ में आए। तो चलिए डायरेक्ट जो है नरेंद्र जी से बात करते हैं और जो है जो जो झुग्गी इनका बना हुआ है उसके अंदर देखते हैं कि माइसीलियम कैसे रन हो रहा है और अगला स्टेप क्या होगा। नमस्कार सर।
नमस्कार
जी नरेंद्र सर, जैसा कि मैं इस वीडियो के माध्यम से लोगों को ये जानकारी देना चाहता हूं कि अगर mycelium run कर रहा हो, button mushroom की अगर कोई खेती कर रहा है या करना चाहता है तो mycelium run करते समय बहुत सारे प्रिकॉशंस होते हैं जो रखने चाहिए, तो उसी की जानकारी मैं चाहता हूं और मैं ये चाहूँगा कि आप जो है उसको लाइव दिखाएं और बताएं उसको कि जो है अगर कोई इसको कर रहा है या करना चाहता है तो किन बातों का ध्यान में रखे।
जी।
तो एक बार चलिए सर अंदर मैं चाहूँगा जो झुग्गी आपने बना रखा है वहाँ चलें और उसको दिखाएं पहले, फिर इसके बारे में डिटेल में बताएं।
ओके, आइए सर।
जी चलें सर। तो दोस्तों ये है झुग्गी, आप देख पा रहे होंगे सर का ये दूसरा झुग्गी है। इनके यहाँ एक इस साइड भी है जहाँ प्रोडक्शन हो रहा है और दूसरा झुग्गी जो बना है इनका इस झोपड़ी में जो है माइसीलियम अभी रनिंग में है, तो उसका पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलेगा। तो इस इसमें मैं एंट्री कर रहा हूँ। तो ये सर जो बैग रखे हैं पहले इसके बारे में बता दें, ये बैग कितने दिन के होंगे सर?
हाँ सर, ये बैग अभी इनको रखे हुए दस दिन हुए हैं और इसमें एक बैग में लमसम दस किलो कंपोस्ट और सौ ग्राम के आसपास इसमें स्पॉन होता है। और अब ये mycelium stage पे हैं और ये लमसम फिफ्टी परसेंट इनमें mycelium run हो चुका है।
ओके।
और हाँ, और इसमें इसी हट में ही मैंने बेड भी लगा रखे हैं और उनमें भी mycelium run की जो प्रोसेस है वो चली हुई है।
ओके। तो सर mycelium run करने की जब बात आती है तो किन बातों का ध्यान रखना होता है? जैसे बहुत सारे लोग हैं क्या करते हैं कि बहुत अच्छा तैयारी करते हैं, खाद बहुत अच्छा बना लिए, पानी वगैरह सब कुछ अच्छे दे रहे हैं, लेकिन mycelium run में ऐसी कौन सी बातें हैं जो अगर मिस्टेक कर दें लोग तो गलती से जो है नुकसान हो सकता है, इन बातों को थोड़ा सा बताएं सर।
देखिए, मशरूम के प्रोडक्शन में आपका सबसे जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वो mycelium run का ही होता है।
जी।
इसके दौरान अगर आपने कोई लापरवाही बरती या फिर आपने कोई कंटामिनेशन इसमें एंटर किया तो आपके प्रोडक्शन में डायरेक्ट इसका इम्पैक्ट पड़ेगा। तो इसलिए आपने माइसीलियम रूम को और बैग रखने की जगह को और उसमें स्टरलाइजेशन पे आपने बहुत प्रॉपर ध्यान देना पड़ेगा।
जी।
और जब एक बार mycelium run हो जाता है तो उसमें जो कंटामिनेशन आने के चांसेस जो नील के बराबर हो जाते हैं। तो इसलिए आपने स्पेशली इस रूम के लिए और बेड में, बैग में जो आप असेंबल करते हैं हट के अंदर, बहुत ज़्यादा चीज़ों की सावधानी रखनी पड़ती है। जैसे स्टरलाइजेशन, बाहर किसी से कोई अंदर इसमें एंट्री ना करे, किसी भी टाइम आप भी इसके अंदर एंट्री ना करें और मॉइस्चर और टेम्परेचर का स्पेशली ध्यान रखा जाता है।
तो सर जब इसमें एंट्री ज़रूरत हो उस समय आएँ और जैसे टेम्परेचर हुआ, मॉइस्चर हुआ, उसको तो मेंटेन करने के लिए हमें एंट्री करना ही है, तो उस समय ज़रूरत के हिसाब से हम आएँ इसमें, उसके बाद इसको बंद करके रख दें।
जी बिल्कुल। और इसमें ये जो हमारा प्रोसीजर होता है इसका, ये लमसम हमारा 20 से 22 दिन का होता है, जिसमें हमें फ्रेश एयर की ज़रूरत नहीं होती।
तो जी
इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का रेशो जितना अधिक बढ़े उतना जल्दी ही हमारा माइसीलियम रन होता है।
ओके, एक बार थोड़ा सा दिखाएं सर, रनिंग स्टेज में दिखाना चाहूँगा कैमरे में।
जी जी बिल्कुल, आप आइए, इधर आइए, आप इधर आइए।
जी
थोड़ा ये लाइट मैंने आप आए इसलिए इसको वो किया है, अदरवाइज हम इसमें लाइट नहीं वो करते। ये देखिए आप, आपके सामने Spawn रन की जो रनिंग की जो कंडीशन है ये स्टार्ट हो चुकी है और धीरे धीरे ये अब ये पूरा बेड अपना इसमें Spawn रन हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज हो जाएगा इसके साथ साथ में।
जी ओके, ये फफूंद दोस्तों आप देख पा रहे होंगे वाइट कलर में बिल्कुल फफूंद दिख रहा है। तो इस तरह का जो है अगर इसमें आपको दिखे तो समझ जाइए कि जो है इसमें जो है माइसीलियम का ग्रोथ हो रहा है। ये सर आपने जो किया हुआ है धान का पायरा है या भूसे में किया है आपने?
नहीं सर, ये धान का है और इसमें थोड़ा सा इसमें हमने बड़े ही को कटिंग करते हैं ताकि इसमें माइसीलियम माइसीलियम को रुकावट की गुंजाइश ना के बराबर रहे और माइसीलियम अपनी पूरी प्रॉपर स्पीड से इसमें अपना रन कर पाए।
तो ये बहुत अच्छा रेक बना रखा है सर ने। सर ये पेपर से क्यों कवर किए हैं, इसके बारे में थोड़ा बताएं ताकि इसको लोग भी जो है इसको ध्यान में रख पाएँ।
सर ये इसकी ओके,
आपने जब कंपोस्ट इस पर फैला दिया, फैलाते ही आपने पेपर बिछा दिया था?
हाँ सर, इसमें ये इसका एक पेपर का है, ये इसका एक जो मोटा रीज़न जो मैं क्लास के दौरान और अपने experience से भी समझ पाया हूँ, क्या होता है जो कंपोस्ट के अंदर जो हम कंपोस्ट तैयार करते हैं तो उसके अंदर अमोनिया गैस बनने के चांसेस बने रहते हैं हमेशा।
जी। जी।
और अगर हम इसे पेपर से कवर नहीं करेंगे तो ऊपर का जो लेयर है कंपोस्ट का वो सूखने के चांस बने रहते हैं।
जी।
तो इसलिए हम पेपर से इसको गीला भी रखते हैं और जो अमोनिया गैस बनने के चांस है वो इसके अंदर से रिलीज होती रहती है, जिससे Spawn रन में कोई दिक्कत नहीं आती।
जी। तो ये पेपर पे आप डायरेक्ट स्प्रे कर देते होंगे पानी का?
जी जी बिल्कुल।
तो पानी का स्प्रे कितनी बार करते हैं सर इस पे?
ये सर आपने देखना है आपका टेम्परेचर और मॉइस्चर हट का और बेड का और इसमें बैग का क्या कंडीशन है, उसी हिसाब से लमसम आपने ये पेपर को गीला रखना है। पेपर के ऊपर पानी जमा नहीं होना चाहिए, बस पेपर को ही गीला रखना है।
ओके, ये कितने दिनों तक रखना है?
ये जब आपका Spawn रन का जो टाइम है, जब आप केसिंग के यानी लमसम आप मान के चलिए पंद्रह से अठारह दिन का ये प्रोसीजर होता है, जब आप प्रॉपर तरीके से Spawn रन जब आपका हो जाए तो इसको पेपर को हटा के इसमें हम लमसम एक इंच से थोड़ा कम हम इसमें केसिंग कर देते हैं और उसमें दोबारा हम अपना पानी देना स्टार्ट करते हैं, जिसके लमसम आठ से दस दिन के बाद हमारा मशरूम के छोटे छोटे पिन हेड निकलने स्टार्ट हो जाते हैं और जो छः से सात दिन में आपका मशरूम का रूप लेके और वो तोड़ाई के लिए तैयार हो जाते हैं।
अच्छा सर, इसमें जो टेम्परेचर ह्यूमिडिटी मेंटेन करते हैं, एक बार मैं चाहूँगा कि आप इसका मीटर दिखाएं हमें, कैमरे में मैं उसे दिखाना चाहूँगा और उसके बारे में बताएं कि आप कितना रखते हैं mycelium run के समय।
जी जी, ये देखिए सर, इसमें अभी इसमें जो कंडीशन है, अब ये दोपहर का वक्त है तो इसमें ये अभी मॉइस्चर है हमारा नाइन्टी थ्री है और हमारा टेम्परेचर लमसम ट्वेंटी वन के आसपास है, तो थोड़ा सा ठंड का मौसम है इसलिए ये कम है, लेकिन इस कंडीशन में आपका चौबीस के लमसम होना चाहिए।
जी। Mycelium run के समय 24 के आसपास अगर टेम्परेचर हो और 90 के आसपास जो है आपका मॉइस्चर हो, ह्यूमिडिटी, तो जो है अच्छा माना जाता है।
जी जी। जी जी। जी जी।
ठीक है, तो प्रोडक्शन जो आएगा इसमें जब आप जो है माइसीलियम ग्रोथ हो जाएगी, केसिंग करेंगे तो उसके करीब सात आठ दिन के बाद से जो है इसमें प्रोडक्शन शुरू होनी शुरू हो जाती है।
जी जी।
ठीक है, तो इसमें कुछ आप सुझाव देना चाहेंगे नए ग्रोवर को सर, जो जो नए ग्रोवर इसमें जुड़ना चाहते हैं, इस उसके किन बातों का ध्यान, इसमें सर थोड़ा लाइट का मुझे प्रॉब्लम लग रहा है, मैं आप इस साइड आ जाएं, मैं उधर से आ जाता हूं तो दिक्कत नहीं आएगी।
हम्म हम्म। आप आप ओके आइए।
जी, तो आप मैं सिर्फ ये सुझाव जानना चाहता हूँ लोगों के लिए, जो लोग जुड़ते हैं इससे तो उनको दिक्कतें शुरू में बहुत आती हैं, तो ये माइसीलियम रनिंग स्टेज है, क्या ध्यान रखने वाली चीज़ें, जो विशेष बातें हैं उसको आप थोड़ा सा सुझाव के रूप में अगर बताएं।
देखिए इसमें सर ये है आपका, जब आपने स्टार्टिंग पीरियड होता है इसमें आपने बहुत ही बारीकी चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले जो मेन चीज़ है इसमें आपने स्टरलाइजेशन है, आपने हट को पूरा अच्छी तरह स्टरलाइज करना है और स्पोन मिक्स करते वक्त भी आपने जब स्पोन मिक्स आपने अपने हाथ पैर पूरे मतलब प्रॉपर तरीके से अपने आप को स्टरलाइज करना है। और जब हट के अंदर जब ये कंपोस्ट प्रॉपर आपका भर रहे होते हैं, चाहे आप लेबर से काम करें या खुद करें, प्रॉपर तरीके से साफ सफाई रखें, क्योंकि कंटामिनेशन बनने के चांस इसी ही दौरान होते हैं जो आके आगे आगे जाके आपकी ग्रोथ में बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं।
अच्छा, तो अगर इन चीज़ों का लोग ध्यान में रखेंगे तो ये जो है माइसीलियम रन का जो समय है वो इम्पोर्टेंट भी होता है और इस पर अगर ध्यान रखेंगे तो आगे जो प्रोडक्शन आएगा अच्छा आएगा।
जी बिल्कुल।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने जो है बहुत ही अच्छे तरीके से इसको एक्सप्लेन किया। और दोस्तों ये देख पा रहे होंगे पेपर से कवर किया गया है, ये सर का जो है दूसरा हट है, एक में जो है प्रोडक्शन आ रहा है, दूसरे में जो है अभी माइसीलियम का ग्रोथ हो रहा है और ये पायरे में किया गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये वाइटनेस आप देखिए दिख रहा है, वाइट वाइट आपको दिख रहा है जो पार्ट, ये माइसीलियम ऊपर की तरफ आ रहा है। इस पर जैसे ग्रोथ पूरा हो जाएगा तब इसमें जो है केसिंग करने की ज़रूरत पड़ती है। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो कहीं ना कहीं आपके लिए लाभकारी होगा। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you so much.